महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करने वाली हूँ निर्जला एकादशी 2024 में इस बार जो है कब पड़ रही है, निर्जला एकादशी के नियम क्या हैं और क्या इस बार हम व्रत शुरू करें और ये व्रत शुरू करना सही होगा या नहीं। और जो लोग हर एकादशी यानी कि इस साल की सभी एकादशियों का व्रत करते हैं उन्हें इस एकादशी का व्रत निर्जल रह के करना है या फिर फलाहार लेकर कहना करना है, इस व्रत में पानी कब पीना है इत्यादि जो संपूर्ण नियम होते हैं उस सभी नियमों पे आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों, नारायण का नाम लेकर के श्री हरि विष्णु की जय बोलते हुए आज के वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ये एकादशी बड़ी एकादशी कही जाती है। जैसे कार्तिक मास की एकादशी अगहन की एकादशी होती है, वैसे ही ये एकादशी होती है ज्येष्ठ मास की। और इस एकादशी को निर्जला एकादशी भी कहा जाता है, पांडव एकादशी कहा जाता है, भीमसेनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। चूँकि जानते हैं सबसे प्रचंड गर्मी जो है वो ज्येष्ठ मास यानी कि जेठ मास में पड़ती है और इस मास में हमें जो है निर्जल रखकर व्रत करना है, ये बहुत कठिन व्रत है। हाँ दोस्तों, ये बहुत अधिक कठिन व्रत है। इस व्रत का नियम इतना कठिन है कि आप किसी भी स्थिति में एक घूंट पानी का नहीं ले सकते। तो ये व्रत बहुत विशेष है, बहुत कठिन है, लेकिन इस व्रत के बहुत सारे लाभ हैं। जैसा कि साल की सभी चौबीसों एकादशी करने का फल आपको इस एक निर्जला एकादशी के व्रत धारण करने से मिल जाता है। ऐसा हमारे शास्त्र कहते हैं कि भीमसेन जो थे वो कोई व्रत नहीं कर पाते थे, उनके पेट में वृक नाम की अग्नि थी जो हमेशा जलती रहती थी, जिससे उन्हें बहुत भूख लगती थी। और सभी जो पांडव थे परेशान थे कि कैसे जो है भीम का उद्धार होगा। भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें ये उपाय बताया कि वो ज्येष्ठ मास के निर्जला एकादशी का व्रत करेंगे तो उनको सभी एकादशियों पे जो अन्न खाने का दोष लगता है वो दोष नहीं लगेगा। तो दोस्तों, वो व्रत हम भी कर सकते हैं। इस बार 2024 में आप कोई नया व्रत शुरू करना चाहते हैं, जैसे कि आप मान लीजिए कि किसी भी एकादशी का व्रत करना है और नया व्रत आप शुरू करना चाहते हैं एकादशी का, तो बिल्कुल आप इस एकादशी से नया व्रत प्रारंभ कर सकते हैं। किसी भी तरह से दुविधा की स्थिति में मत आइएगा, बिल्कुल व्रत शुरू किया जा सकता है। अब चाहे आप सभी साल की एकादशियां ना भी करते हों तो भी आप केवल और केवल इस एक निर्जला एकादशी का व्रत रख सकते हैं। तो एक निर्जला एकादशी का व्रत रख करके बाकी एकादशियों में अगर हम किसी कारण से नहीं व्रत करते हैं, अन्न भक्षण करते हैं, तो जो दोष लगता है एकादशी पे अन्न खाने का वो हमें नहीं लगेगा। तो इस बार 2024 में जो निर्जला एकादशी का व्रत धारण किया जाएगा दोस्तों वो होगा अट्ठारह जून को। 18 जून को हम निर्जला एकादशी का व्रत धारण करेंगे। दोस्तों, निर्जला एकादशी का प्रारंभ तो 17 जून को सुबह चार बजकर तिरालीस मिनट पर हो जाएगा और इसके बाद 18 जून को सुबह छः बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। उदयातिथि के अनुसार निर्जला एकादशी का व्रत जो है 18 जून को रखा जाएगा।
वहीं पे पारण की बात करें तो 19 जून को अगले दिन इसका पारण होगा। किस टाइम होगा तो पारण सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से सात बजकर अट्ठाईस मिनट तक होगा। तो ये होगा दोस्तों निर्जला एकादशी व्रत के व्रत जो है 18 तारीख को रखा जाएगा, 19 को पारण और पारण का शुभ मुहूर्त। अब चलिए नियमों की बात हम कर लेते हैं कि कब हमें जल पीना चाहिए, किस प्रकार हमें इस व्रत को धारण करना चाहिए। पहली और विशेष बात है दोस्तों, एकादशी व्रत में जल का जो है सूर्योदय से लेकर और अगले दिन के सूर्योदय तक व्रत में जल नहीं पिया जाता है, जो कि बहुत कठिन है। कठिन मौसम के कारण है, गर्मी बहुत प्रचंड होती है, तो ऐसे में आप जल नहीं पी सकते हैं। अब बहुत सारे भक्तों का एक प्रश्न होता है कि क्या जल हम ब्रह्म मुहूर्त में पी सकते हैं या नहीं। तो देखिए, ब्रह्म मुहूर्त में आप चाहें तो ढाई बजे तीन बजे आप पानी पी सकते हैं, परंतु शास्त्र कहता है कि जब आप रात्रि का भोजन संपूर्ण किए, आप जैसे कि दसवीं तिथि में आप जो है सूर्यास्त से पहले खाना खा लिए, उसके बाद आपको रात को भूख लगी तो आप जल फल ये चीज़ें ले ली ले लीजिए। उसके बाद आपको अगले दिन जगना है, अपने नित्य नियम के जो काम है वो करना है, एकादशी व्रत का संकल्प लेना है। इस तरीके से करके आपको अपना व्रत प्रारंभ करना है। जल कब पीना है तो देखिए, जल पीने का एक ही नियम होता है कि आप जब एकादशी व्रत का संकल्प ले रहे हो उससे पहले या तो ढाई तीन बजे उठकर आप जल पी लें। वैसे नहीं पीना चाहिए, लेकिन शरीर नहीं चल पाता है, किसी कारण से कोई दिक्कत है तो आप ढाई तीन बजे पी लें। उसके बाद एकादशी का संकल्प ले लें नहाने धोने के बाद ब्रह्म मुहूर्त में। उसके बाद आप अगले दिन जब पारण का मुहूर्त मैंने बताया पाँच बज कर के तेईस मिनट, तब आप अपना जल ग्रहण कर सकते हैं। अब दूसरा विशेष प्रश्न है कि क्या जो लोग सभी एकादशियाँ जो रखते हैं व्रत, उन्हें भी निर्जला एकादशी करना अनिवार्य है? तो देखिए, करते हैं तो बहुत अच्छा होता है, बहुत उत्तम है निर्जला एकादशी का, लेकिन आप नहीं कर पाते हैं, आपकी क्षमता नहीं है या फिर शरीर साथ नहीं दे रहा है, तो बिल्कुल आप जल और फल लेकर के इस एकादशी का व्रत धारण कर सकते हैं। आप करना चाहें तो कर भी सकते हैं, नहीं करना चाहें तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। जो लोग केवल साल की एक एकादशी का व्रत करना चाहते हैं वो नई एकादशी इस बार प्रारंभ कर सकते हैं, किसी भी तरह की कोई दुविधा नहीं है। एक चीज़ और बता देती हूँ दोस्तों, इस एकादशी में आपको केवल और केवल जो मुंह को साफ करना है वो पानी से साफ करना है। इस एकादशी में दातून भी करना वर्जित बताया गया है। शास्त्र कहते हैं कि नीम में भी जीव होता है, कीड़े होते हैं, तो इस सब तरह की चीज़ों से बचने के लिए आपको अपने दांतों को पानी से, हाथों से रगड़ करके और साफ करना होता है। केवल और केवल इस बात का ध्यान आपको अनिवार्य रूप से रखना है। अब अगली चीज़ है दोस्तों कि इस व्रत में भगवान विष्णु को आम का फल ज़रूर चढ़ाना चाहिए, क्योंकि ये मौसम ऐसा है जिसमें बहुतायत आम आते हैं, आम का फल चढ़ाना चाहिए। और यदि आप आम का फल चढ़ाने के बाद निर्जला एकादशी है और जल फल नहीं लेना है तो आप अगले दिन इस प्रसाद को ज़रूर लीजिएगा। कहा जाता है कि वको योनि से व्यक्ति को मुक्ति मिलती है, तो आम का सेवन आज ज़रूर करना चाहिए। जो निर्जला है वो अगले दिन पारण के समय आम का सेवन करेंगे। आम का दान भी ज़रूर किया जाता है।
आज दोस्तों गायत्री जयंती भी है। गायत्री माता जैसा कि आप जानते हैं वेदों की माता कही जाती हैं, तो गायत्री मंत्र का जो है जप करना, गायत्री माता की पूजा करना भी आज बहुत श्रेष्ठ है। और हाँ, इनको हल्के में मत लीजिएगा क्योंकि वेदों की माता है। आप सोचिए वेदों को कितना पवित्र माना जाता है। वेदों की जन्मदात्री जो माता गायत्री माता की जन्मदिन है आज, तो बहुत ज़्यादा विशेष है दोस्तों। आज तुलसी की पूजा मत करिएगा, तुलसी को ध्यान से आप जो है तोड़ करके एक दिन पहले रख लीजिएगा, तुलसी की पूजा मत करिएगा। सुहागिने आज बिल्कुल बाल वगैरह नहीं धोएंगी, इस बात का ध्यान रखिएगा, बाल नहीं धोना है। और आज येलो सिंदूर भी नहीं लगाया जाता है। आज सामान्य आप अपने बालों को बांध लें और बांध करके आपको पूजा पाठ, नियम धर्म सब कुछ जो नियम है वो करना है। अगर आप इस व्रत को करते हैं दोस्तों तो आपको अश्वमेध यज्ञ के बराबर फल मिलता है। हो सके तो आज गंगा स्नान करें, ऐसा संभव नहीं है तो घर में ही आप स्नान कर लें, भगवान विष्णु की पूजा कर लें। आम का, केले का भोग अवश्य लगाएं। पारण का जो नियम है, अगर आप व्रत करते हैं, जैसे कि निर्जला व्रत आप करते हैं, तो आप जल से, चरणामृत से, भगवान के जो चरणामृत हम भगवान को स्नान कराते हैं उससे आप व्रत खोलेंगे। और यदि आप इस व्रत को जल और फल लेकर के करते हैं तब तो आप, जैसे हर एकादशी में मैं बताती हूँ कि पारण से पहले आप अपना भोजन तैयार कर लीजिए। भोजन में बिल्कुल चावल लिया जा सकता है, तो चावल खा करके भी आप अपना पारण करें। तो पारण में आपको सरसों का तेल, लहसुन, प्याज इस तरह की चीज़ें नहीं प्रयोग करना है। और जो लोग इस तरीके से निर्जला व्रत है वो पानी से पारण कर लें। बाद में दो समय का अपना भोजन का जो नियम है मैं हर बार बताती हूँ, तो वो ज़रूर पूरा कर लीजिए। अब एक और विशेष बता देती हूँ सूचना दोस्तों कि मुझसे कुंडली दिखाकर पर्सनल अपने ग्रहों को जानना चाहते हैं, अपनी परेशानियों को जानना चाहते हैं, तो केवल और केवल एक ही नंबर है। कमेंट बॉक्स में यदि कोई नंबर दिया जा रहा हो तो फ्रॉड हो सकता है, तो थोड़ा सा सोच समझ लीजिएगा। तो केवल एक ही नंबर है जो मैं आपको अभी बता देती हूँ। अब चलिए, एकादशी इतना छोटा व्रत नहीं है, दान के बिना पूर्ण नहीं होता है। एकादशी में दोस्तों जल वाली चीज़ें, यानी कि जल से भरे मटके का दान कर किया जाता है। क्योंकि अब जानते हैं कि ये जल से भरा हुआ मटका तो कोई लेगा नहीं, लेकिन हो सके तो वाटर कूलर वगैरह आपको भगवान ने उस लायक बनाया क्षमता है तो इसे दान ज़रूर करिएगा। जो भी आपकी क्षमता है दान ज़रूर करिएगा। पारण से पहले दान करें या एकादशी के दिन दान करें। दोस्तों नियम तो कहता है कि दोनों दिन दान करें। एकादशी के दिन जल आ, जल दान करें, जल से भरे मटके का दान करें, पंखे का दान करें, जूते का दान करें, छाते का दान करें, और पारण के दिन अनाज का दान किया जाता है। और ये सारी चीज़ें आप ज़रूरतमंद या ब्राह्मण किसी को भी दे सकते हैं। इस विधि से करके आपको अपना व्रत कर लेना है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, कुछ लोगों का एक प्रश्न होता है कि हम एकादशी में जो आचमन करते हैं तो आचमन में हम जल पी सकते हैं। दोस्तों ये शास्त्र के अनुसार निषिद्ध है। एकादशी में आचमन का मतलब मैं आपको बता देती हूँ कि जब आप संकल्प लेते हैं कि आप एकादशी का व्रत करेंगे उसके बाद आप आचमन या उसके पहले भी कुछ लोग करते हैं, वैसे आचमन जो है आपको पहले कर लेना चाहिए। तो आचमन करते समय जो है तीन बार भगवान विष्णु का नाम लिया जाता है और तीनों बार थोड़ा थोड़ा जल अपने मुख में डाला जाता है। भगवान विष्णु का नाम लेकर जब आप अपने मुंह में जल डालते हैं तो इससे आपकी शरीर शुद्ध हो जाता है और इससे आप पूजा पाठ में अपने मन को अच्छी तरह लगा पाते हैं। तो आचमन में जो जल लिया जाता है, कुछ लोगों की मान्यता है कि तीन उंगली जल आचमन में पिया जा सकता है, परंतु दोस्तों शास्त्र कहते हैं कि छः मासे से ज़्यादा जल आपको आचमन में नहीं लेना है, नहीं तो वह जल मदिरा के समान माना जाएगा। इसलिए आचमन में केवल और केवल आप एक चम्मच के बराबर जल ले सकते हैं। और यदि नियम से बात करें तो आप जो है करीब करीब आ, करीब करीब समझिए कि पाँच ग्राम तक जल ग्रहण कर सकते हैं। इससे ज़्यादा जल आचमन में ग्रहण करना मदिरा ग्रहण करने के समान है। तो ऐसी गलती आप लोग मत करिएगा और किसी की कही सुनी बातों पर थोड़ा सा सोच समझकर विचार कर किया जाता है, क्योंकि ये व्रत बहुत कठिन है, सच में बहुत कठिन है। केवल और केवल उन्हीं से पार होगा जिनके ऊपर भगवान विष्णु की कृपा होगी, कान्हा जी की कृपा होगी, वही इस व्रत को पार कर सकते हैं। लेकिन हाँ, असंभव बिल्कुल नहीं है, आप चाहें तो इस व्रत को आराम से कर सकते हैं। जो लोग फलाहार करके व्रत हैं वो लोग अपने व्रत को चने की चीज़ों से, चने का जैसे कि चना भिगो करके इससे पारण करते हैं तो बहुत ज़्यादा शुभ परिणाम मिलता है। चने के पारण से मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, जो आ, कष्ट दूर होते हैं, हर तरह की इच्छाएं पूर्ण होती हैं। तो इस तरीके से करके दोस्तों आपको अपना व्रत पूरी तरह से अच्छी तरह से कर देना है। जल कब पिएं ये जान लेते हैं दोस्तों। तो देखिए, आप जल जो मैंने समय बताया कि आप ढाई तीन बजे जग करके आप केवल और केवल पानी पिएं, उसके बाद आपको कुछ नहीं खाना है। आपका व्रत संकल्प लेने के बाद प्रारंभ हो जाएगा। और ध्यान रखें, आप कुछ लोगों का ये भी मत होता है कि शाम को एक समय पानी पी लेना चाहिए, परंतु ऐसा नियम नहीं होता है दोस्तों। अगर आप निर्जला एकादशी व्रत का नियम लेते हैं तो आपको सूर्योदय से लेकर अगले सूर्योदय तक व्रत करना अनिवार्य है। तो इस बात का जानकारी आपको रखना ज़रूरी है। मैंने पारण और सारे नियम विधियाँ आपको बता दी। पूजा की साधारण सी विधि है जो कि आगे आने वाली आप वीडियो में ज़रूर जानेंगे। तो ये साधारण सा व्रत था, सभी नियम था और इस व्रत को कोई भी कर सकता है। आपको वीडियो कैसी लगी दोस्तों ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगती है तो आप शेयर ज़रूर करें, क्योंकि भगवान के नाम का जितना अधिक प्रचार प्रसार हमसे हो सके हम भी पुण्य के भागी बनते रहें। और अच्छी लगे तो आप लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अन्य वीडियो में। धन्यवाद। हर हर महादेव।